प्यारे बच्चों, आज है 1 सितंबर और 1 सितंबर 2020 के करंट अफेयर इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो चलिए एक नए महीने का आगाज करते हैं। आप सभी को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं इस महीने की। बस आपको इतना कहना है कि आज दिन में 11 बजे ट्विटर पे जाके उस डिजिटल कैंपेन का हिस्सा बनिएगा, एसएससी रेलवे स्टूडेंट का जो हिस्सा बनिएगा, क्योंकि आप भी एसएससी और रेलवे के स्टूडेंट हैं ऑलरेडी, और उस कैंपेन के अंदर जो है आप अपना भी हैशटैग जो है वो लिखिएगा। ऐसा जरूरी है क्योंकि जब तक आप बोलेंगे नहीं तब तक कोई आपकी सुनने वाला नहीं है। कहते हैं ना, बिना रोए तो मां भी बच्चे को दूध नहीं पिलाती है। तो ये बहुत जरूरी चीज है। मैं आपको ज्यादा बातें ना करते हुए सिर्फ और सिर्फ काम की बात इतनी बता रहा हूं कि आप उस डिजिटल कैंपेन का हिस्सा बनिएगा। आपको किसी को पत्थर नहीं फेंकने हैं, बस आपको आ, क्या कहते हैं उस डिजिटल कैंपेन ट्विटर ट्विटर पे क्यों सर? क्योंकि ट्विटर पे बहुत सारी सेलिब्रिटीज है और आपकी बात जो है जल्दी सुनी जाती है। तो ये एजुकेशनल वीडियो है, इस करके मैं ज्यादा किसी की आलोचना ना करते हुए, पता तो है ये आप लोगों को ऑलरेडी बहुत अच्छे से पता है, अंधभक्त ना बनिएगा, बस मेरा इतना कहना है आपसे। और प्लीज अपने लिए आवाज उठाइएगा, सिर्फ अपने लिए, और इतना आपको करना है बस ट्विटर पे जाके अपने लिए एसएससी रेलवे स्टूडेंट के लिए जो है बस केवल और केवल एक आपको हैशटैग है उसे वायरल करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी इस वीडियो को। और आपको अगर मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है पीडीएफ के लिए तो star IQ PDF join कर लेना। Star iq quiz के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। आप को जो कल सवाल पूछा था मैंने, उसका सही जवाब क्या है? नीला हेलमेट शब्द जो है वो किससे जुड़ा हुआ है? नीला हेलमेट शब्द जो है वो संयुक्त राष्ट्र शांति सेना से जुड़ा हुआ है। डी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, और बहुत सारे बच्चों ने इसके बारे में अच्छे से बताया भी है, विस्तार से बताया है, लिखा भी है। आज के करंट अफेयर पढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन हमारा क्या है? किस राज्य सरकार ने हाल ही में पूर्व मंत्री चेतन चौहान के नाम पर रोड का नाम रखने की घोषणा की है? आपको मैंने थोड़े दिन पहले पढ़ाया था कि चेतन चौहान का निधन हो गया है और चेतन चौहान के नाम पे एक रोड का नाम रखने की घोषणा की है यूपी सरकार ने, यानी कि उत्तर प्रदेश ने। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं यही है चेतन चौहान। अच्छा, चेतन चौहान मंत्री थे तो ये भारतीय जनता पार्टी के टिकट से ना साल उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर अमरोहा से चुनाव लड़े थे और वहीं से सांसद चुने गए थे पहली बार। लेकिन इनका जो है एक संबंध राजनीति के अलावा भी बहुत इंपॉर्टेंट रहा है। ये भारत के क्रिकेट से संबंधित भी है, ये भारत में ओपनर बल्लेबाज के रूप में भी रहे थे। इन्होंने टीम इंडिया के लिए उन्नीस सौ उनहत्तर से लेके 1978 के बीच में टोटल 40 टेस्ट मैच खेले थे और इन्होंने तकरीबन तकरीबन दो हज़ार चौरासी रन बनाए थे और इनका बेस्ट स्कोर रहा था 97। इनका जन्म हुआ है 21 जुलाई 1947 को, जब हमारा भारत आजाद हुआ है उसी साल में इनका भी जन्म हुआ है। इतनी बातें आपको याद रखनी है इस क्वेश्चन से। और अगला क्वेश्चन हम पढ़ते हैं तो क्या है भाई, हॉलीवुड के निम्न में से किस प्रसिद्ध अभिनेता का 43 वर्ष की उम्र में कैंसर के कारण निधन हो गया है? ये साल तो मुझे लगता है खाली करके ही जाएगा। अभी कल आपको मैंने करंट अफेयर में पढ़ाया तो था, नेशनल वाले में नहीं, उसमें हरियाणा करंट अफेयर की वीडियो में जब मैं लाइव था तब बताया होगा, और अपने मैंने ट्विटर वगैरह पे हर जगह पे शेयर भी की थी इस बात को, क्या कि प्रणब मुखर्जी जो है उनका देहांत हो गया। सबको ही पता लग गया क्या प्रणब मुखर्जी हमारे भारत के पूर्व राष्ट्रपति, उनका देहांत हो गया। और के साथ ही आप देखिएगा ये बहुत ही दिग्गज अभिनेता रहे हैं जिनका नाम है चैडविक बॉसमैन, ठीक है, चैडविक बॉसमैन। शायद आप लोगों ने इनको देखा भी होगा, मैं आपको दिखा देता हूं, शायद याद आ जाए। ब्लैक पैंथर एक सुपरहिट मूवी है, शायद आपने इस मूवी को देखा हो और उसी मूवी के अंदर जो है इन्होंने लीड रोल निभाया था, ठीक है। ब्लैक पैंथर किंग टीचला का किरदार इन्होंने ही निभाया था वो। इसके अलावा इन्होंने गेट इट अप जो है एक उसके अंदर अपना किरदार निभाया था। मार्शल फिल्मों के अंदर इन्होंने जो है अपना किरदार निभाया था और बहुत सारी हॉलीवुड फिल्मों के अंदर अगर आप हॉलीवुड मूवी देखने के आदी हैं तो यकीनन आप लोगों ने इनको देखा होगा। लेकिन अब ये इस दुनिया में नहीं रहे, 43 वर्ष की उम्र में जो है इनका देहांत हो गया है। अगला जो हमारा क्वेश्चन क्या रहेगा कि द्वितीय विश्व युद्ध में किस देश के लिए जासूसी करने वाली भारतीय मूल की पहली महिला नूर इनायत खान को ब्लू प्लाक से सम्मानित किया जाएगा? नूर इनायत खान को ब्रिटेन के लिए जासूसी करने वाले थी और इसके लिए उन्हें सम्मानित किया जाएगा। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है, जो आपको फोटो में दिखाई दे रही है यही है नूर इनायत खान, इनको ब्लू प्लाक से सम्मानित किया जाएगा। और इसके तहत इन्हें सेंट्रल लंदन स्थित उनके आवास के बाहर उनके कामों के बारे में बताते हुए एक पट्टिका लगाई गई है। और ब्लू प्लाक योजना ब्रिटिश हेरिटेज चैरिटी द्वारा चलाई जाती है, ठीक है। और ये बस चैरिटी वाले लोगों के लिए या ऐसे लोगों के लिए जो कभी न कभी ब्रिटेन का किसी न किसी तरीके से जो है वो सहयोग किया होगा, उन लोगों को जो है ये अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। और ब्रिटेन आप लोगों को अच्छे से पता है कि इसकी राजधानी लंदन है। ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री है उनका नाम क्या है, बोरिस जॉनसन है। और पाउंड स्टर्लिंग जो है यहाँ की करेंसी है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि तेलुगु भाषा दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? स्टैटिक जीके का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। तेलुगु भाषा दिवस मनाया जाता है हर साल 29 अगस्त को। डी ऑप्शन सही है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि भाषा के आधार पर गठित होने वाला हमारा भारत का पहला राज्य आंध्र प्रदेश था और आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों ही राज्यों की भाषा कौन सी है? दोनों ही राज्यों की भाषा तेलुगु है और मुख्य भाषा यूं कहिएगा, और वहां की मुख्य भाषा और राजभाषा दोनों ही तेलुगु है। द्रविड़ भाषा परिवार के अंतर्गत ये आती है तेलुगु। और आंध्र प्रदेश तेलंगाना के अलावा भी ये तमिलनाडु में, कर्नाटक में, उड़ीसा में भी कुछ हिस्सों में बोली जाती है। तो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के रूप में इसे मार्क करना है और इसे याद भी करना है।
अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत और किस देश ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से चौदहवीं रक्षा नीति वार्ता आयोजन की है? तो अभी हाल ही में फोर्टीन्थ रक्षा नीति जो है या डिफेंस डायलॉग है, डिफेंस पॉलिसी डायलॉग जो है वो आयोजित की है सिंगापुर। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है, भारत और सिंगापुर ने की है ये। अच्छा, भारत और सिंगापुर ने की है तो इस सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की है? रक्षा सचिव है डॉक्टर अजय कुमार और उनके सिंगापुर में जो है चैन हैंग, ठीक है, भारत के तो हैं अजय कुमार और सिंगापुर से हैं चैन हैंग, इन दोनों द्वारा जो है इसकी अध्यक्षता की गई है। सर इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि दोनों देशों के बीच में आपसी रक्षा सहयोग को बढ़ावा देना, राजनीतिक मुद्दों और के अलावा जितने भी घटनाक्रम चल रहे हैं उनको अच्छे तरीके से विस्तार से समझना, इस बैठक के अंदर आतंकवाद का मुकाबला करना और एक दूसरे की नौसेना की सुविधा को प्राप्त करने के बारे में भी बातचीत हुई है। कुछ भी कर लीजिएगा, हमारे बच्चों के लिए कोई आवाज नहीं उठाता, आतंकवाद है ये है, आतंकवाद तो हमारे लिए सरकारें बनी बैठी है, ठीक है, माफ करिएगा ये कड़वे वचन है, कोई अंधभक्त है शायद उसको बुरा लग सकता है। मैं बहुत कोशिश करता हूँ अपने आप को रोकने की, अपने एजुकेशनल वीडियो में ये ना कहने की, लेकिन अब करें क्या, मतलब किसको कहें ये बात, आप लोगों को तो कह सकता हूँ और आप लोग ही जो आवाज उठाएंगे, ठीक है, क्योंकि आप अगर जब तक आवाज नहीं उठाएंगे तब तक आपकी कोई नहीं सुनने वाला। आपको ट्विटर पे बस इतना कैंपेन ही चलाना, बस आपको मैं इतना कह रहा हूँ और ये मैं खुद भी कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं आपको ही केवल कह रहा हूँ। मैंने भी अपना फेसबुक प्रोफाइल चेंज किया है, आप साइंटिस्ट आर सुनील करके चेक भी कर सकते हैं। आप भी अपना फेसबुक प्रोफाइल चेक जो है चेंज कर दीजिएगा और उसमें अपना जो है हैशटैग स्पीकअप वाला जो है वो लगाइएगा। क्यों लगाइएगा? क्योंकि पता तो लगे, इतने सारे लोगों ने अगर लगाया है तो कोई सोचे तो सही कि क्या चल रहा है, सरकार का एटलीस्ट ध्यान तो जाए इसके ऊपर, वरना कोई नहीं पूछने वाला। और ये जानबूझ के चाहते हैं कि हम आगे ना बढ़े, क्योंकि इनको पता है कि अगर ये आगे बढ़ गए और ये नौकरी लग गए तो हम बेवकूफों को वोट कौन देने वाला है, क्योंकि ये तो अनपढ़ गंवार है सारे के सारे, ठीक है। खैर अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, सिंगापुर की कैपिटल सिंगापुर सिटी है। किस राज्य में संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों के संदर्भ में पहला अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र स्थापित किया जाएगा? तो पहला जो अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र स्थापित किया जाएगा केरला के अंदर, ठीक है। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। यह केंद्र महिला उद्यमिता को गति देगा, महिला जो है जितने भी बिजनेसमैन है उनको जो है इसमें स्पीडअप मिलेगा और पहला ही होगा ये जिसमें महिलाओं को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार लेने, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के अंदर हिस्सा लेने में जो है वो मदद मिलेगी और अपने के साथ साथ अपने इकोनॉमिक सिचुएशन को भी बढ़ाने के अंदर जो है वो मदद मिलेगी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि केरल के अंदर जो है पहला अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र स्थापित होने जा रहा है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि केरल है तो केरल को हम लोग साइलेंट वैली कहते हैं। केरल की राजधानी क्या है? केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। केरल के मुख्यमंत्री का नाम पिनराई विजयन है, ठीक है। और केरल के अंदर मसाले सबसे ज्यादा होते हैं। केरल का कोची एयरपोर्ट जो है वो हंड्रेड परसेंट सोलर एनर्जी द्वारा चलने वाला एयरपोर्ट भी है। ये बात भी आप साथ ही साथ याद कर सकते हैं।
निम्न में से किस देश ने रूस में अगले महीने होने जा रहे साझा सैन्य अभ्यास कवकाज 2020 से खुद को अलग कर लिया है? कवकाज को खुद से अलग कर लिया है हमारे ही देश ने। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। 15 से 26 सितंबर तक चलने वाले सैन्य अभ्यास में चीन और पाकिस्तान को भी शामिल होना है, इस करके हम लोग वहां से धीरे धीरे निकल रहे हैं। रूस ने इस बहुपक्षीय सैन्य अभ्यास में अपनी तीनों सेनाओं की टुकड़ी के साथ में हिस्सा लेने के लिए भारत को आमंत्रित किया था, लेकिन अब जो है हम इसके अंदर हिस्सा नहीं ले रहे क्योंकि हमारे दुश्मन जो है आ, मतलब वो इसके अंदर पार्ट ले रहे हैं। दुश्मनों के साथ में हमारी भारत की सेना जो है अभ्यास करेगी तो फिर तो कल को तो को सारे गुर तो वो पता लग ही जाएंगे उनको, फिर रह ही क्या गया है। और इसके लिए जो है हम वहां से एग्जिट हो चुके हैं। रशिया की अगर मैं बात कर रहा हूं तो रूस की राजधानी मॉस्को है, रूस की करेंसी रशियन रूबल है। व्लादिमीर पुतिन यहाँ के राष्ट्रपति है जो कि 2036 तक जो है वो इस पद पे बने रहेंगे, ये बात भी आप याद कर सकते हैं। ठीक है, इसमें एक बात और बताता हूं आपको मैं, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के सदस्य जो है ना और मध्य एशिया के देश हैं वो भी हिस्सा लेने वाले हैं, जैसे चीन है, भारत है, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, पाकिस्तान, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ये सारे के सारे शंघाई कोऑपरेशन के मेंबर्स है, जिसके अंदर भारत हमारा है वो तो हिस्सा नहीं लेने वाला है। ठीक है, <coughs> अगला जो हमारा क्वेश्चन है क्या है कि वेस्ट इंडीज के किस ऑलराउंडर ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में 500 विकेट लेने वाले दुनिया के पहले गेंदबाज बन गए हैं? तो दुनिया के पहले गेंदबाज बन गए हैं डेवन ब्रावो, डेवन ब्रावो। ठीक है, बी ऑप्शन सही है जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे होंगे। और ये दुनिया के पहले ऐसे गेंदबाज बन गए हैं जो 500 विकेट लेने वाले हैं। और कैरेबियन प्रीमियर लीग 2020 में सेंट लूसिया जॉक्स के खिलाफ जो है इस मैच में इन्होंने उपलब्धि हासिल की थी। और हम वतन रोस्टन चेंज उनका जो है 500वां टी ट्वेंटी का विकेट था, ये आपको याद कर सकते हैं, हम वतन इनका 500वां विकेट था। 2006 से टी ट्वेंटी मैच ये खेल रहे हैं और अब तक जो है ये तकरीबन 459 टी ट्वेंटी मैच खेल चुके हैं ये। और पोलार्ड को अब तक 9 बार आउट कर चुके हैं ये। ठीक है, टी ट्वेंटी कैरियर में सबसे ज्यादा किरण पोलार्ड को इन्होंने आउट किया है, 9 बार आउट कर दिया इन्होंने अब तक। तो ये क्वेश्चन थोड़े से इंपॉर्टेंट रह जाते हैं जब इतने ज्यादा चर्चा में होते हैं। तो किस देश के सलामी बल्लेबाज निषाद थरांगा परनविताना ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो थरांगा परनविताना, नाम ढाई किलोमीटर लंबा है, ये श्रीलंका के हैं और इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से जो है संन्यास लेने की घोषणा की है, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं। और इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक रहेगा। इन्होंने 32 टेस्ट मैचों में श्रीलंका का प्रतिनिधित्व किया है। इन इसमें जो है दो शतक और 11 अर्धशतक टोटल सहित जो है टोटल इन्होंने सत्रह सौ बानवे रन बनाए हैं अब तक। और फरवरी 2009 में पाकिस्तान के खिलाफ जो है ये पदार्पण किया था इन्होंने, मतलब एंट्री की थी। 2012 में राष्ट्रीय टीम के लिए अपना आखिरी मैच भी इन्होंने खेला था।
तो आप इतने बस याद कर सकते हैं इनमें। कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन को देखते बहुत सारे लोग जो हैं बस छोड़ रहे हैं, एंजॉय करना चाह रहे हैं मेरे को लगता है घर पे। श्रीलंका की राजधानी क्या है? दो है, कोलंबो है, श्री जयवर्धन कोटेपुरे है। श्रीलंका की करेंसी श्रीलंकन रुपीज है। गोतबया जो है यहाँ के राष्ट्रपति है और महेंद्र राजपक्षे जो है वो यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा कि किस शहर में विश्व उर्दू सम्मेलन का आयोजन किया गया है? विश्व उर्दू सम्मेलन का आयोजन जो है वो कहाँ पे हुआ है भाई? तो ये हुआ है न्यू दिल्ली के अंदर। बी ऑप्शन जो है क्वेश्चन का वो बिल्कुल ठीक है। दो दिवसीय जो सेशन था ये दो दिनों का, और इसका उद्घाटन हमारे भारत के शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने किया है। किस लिए किया है? राष्ट्र उर्दू भाषा को जो है विश्व स्तर पे बढ़ाना, उर्दू भाषा का जो है महत्व है उसके बारे में जागरूकता पैदा करना, इसीलिए जो है यह उर्दू के लेखक है, उर्दू के शायर है, साहित्यकार हैं, उनकी रचना वगैरह है और यह महान व्यक्ति हैं, उनके बारे में जो है लोगों को बताना और जो व्यक्ति ने खास साहित्य लिखा है उनको जो है पुरस्कार या सम्मान भी प्रदान करना इस अवसर पे, यही है विश्व उर्दू सम्मेलन आयोजन का मुख्य उद्देश्य है। इसी के साथ ये लेक्चर तो समाप्त होता है, पर आप लोगों के लिए क्वेश्चन है क्या कि संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा पदासीन सेक्रेटरी जनरल एक हवाई हादसे में मारा गया था? मतलब संयुक्त राष्ट्र के जो सेक्रेटरी रहते हुए जो है हवाई हादसे में मरे कौन थे? त्रिंगवेली, डैग हैमरशॉल्ड, कुर्त वाल्मदिहिम और जेवियर परेज डी कुइयार। आप बताइएगा इनके बारे में। और एक बात और बताइएगा, इसी ऑप्शन में वो आंसर छिपा हुआ है कि जो संयुक्त राष्ट्र है उसके पहले जनरल कौन थे, पहले सेक्रेटरी जनरल कौन थे। तो ठीक है, इसी के साथ में मैं आपसे अलविदा लेता हूं। मेरी बात को भूल मत जाना, ग्यारह बजे आप प्लीज जो है ट्विटर पे जाना, एक्टिव होना, और अंधभक्त जो रह रहे हैं वो प्लीज अंधभक्ति छोड़ के, ठीक है, और किसी को ऐसे नहीं ब्लाइंड ट्रस्ट करके फॉलो नहीं करना चाहिए। मैं तो कहता नहीं हूं कि किसी को भी फॉलो करो, आप लोग सोच समझ के फॉलो किया करो मेरे प्यारे बच्चों। चलो धन्यवाद।